हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस YouTube channel GS with Rahul पर। और यहाँ पर मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ पार्ट नंबर सिक्स आपके current affairs for public administration optional की सीरीज़ का, जिसका नाम है पबेटपीडिया 365। जैसे आपकी पीटी 365 और मेंस 365 होता है, वैसे ही पबेटपीडिया 365 मतलब पबेटपीडिया का मतलब है विकीपीडिया ऑफ Public Administration. तो पबेटपीडिया 365 Current Affairs का ये होने जा रहा है पार्ट नंबर सिक्स। अगर पुराने पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाकर बाकी पार्ट्स भी देख सकते हैं। तो आज बात करेंगे एक और टॉपिक की Public Administration Current Affairs में, Current Affairs की सीरीज़ में, और लिंक करेंगे Public Administration को Current Affairs से। ठीक है, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। और ये जो सीरीज़ है ये आपको हेल्प करेगी कि आपका Public Administration ऑप्शनल अगर है तो आप कैसे उसको टैकल कर सकते हैं, कैसे उसके Current Affairs पढ़ सकते हैं लिंक करके। तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप इस चैनल पे और वीडियोस भी देख सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज का आज का जो टॉपिक रहेगा वो टॉपिक है Mayors In India. ठीक है, क्या टॉपिक है? मेयर्स के बारे में बात करेंगे, M A Y U R. तो Mayors In India रिसेंटली ये टॉपिक न्यूज़ में था क्योंकि हिंदू में आपको पता है द हिंदू जो है वो हम पढ़ते हैं सारे एस्पिरेंट्स UPSC सिविल सर्विसेज के। तो Mayors In India पर एडिटोरियल वगैरह आया तो उस वजह से ये सारी मैगजीन और सारे हर जगह आपका न्यूज़ में था। तो mayors in India important topic for your Panchayati Raj institution और लोकल गवर्नेंस। तो आपका रूरल लोकल और अर्बन लोकल गवर्नमेंट पेपर टू से ये टॉपिक लिंक होगा। So that's why it becomes important for you to understand the nitty-gritties of this topic. ठीक है, तो आपके लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि आपको पता हो। ठीक है, तो बात करते हैं Mayors In India की। बेसिकली आपको पता होना चाहिए that seventy fourth constitutional amendment act जो आया था, ठीक है, सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1992 में, उसके बाद ये जो है वो आपको अर्बन लोकल बॉडीज़ देखने को मिलती हैं। और जो ये बॉडीज़ होते हैं यहाँ बेसिकली थ्री टीयर्स होते हैं या थ्री कंपोनेंट्स होते हैं। एक कंपोनेंट आपका होता है काउंसिल, और काउंसिल जो होती है म्यूनिसिपल काउंसिल या इस तरीके की। फिर कमेट एक कमेटी होती है उसको असिस्ट करने के लिए, और इसके अलावा लास्ट में जो होती है बॉडी वो होती है आपकी चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो एक कमिश्नर होते हैं। ठीक है, कमिश्नर होते हैं, कहीं पर कमिश्नर बोलते हैं, और ये बेसिकली आईएएस ऑफिसर टाइप के पीपल होते हैं। ठीक है, तो काउंसिल जो है वो एक it it's like Lok Sabha you can say कि बहुत सारे लोग होंगे, काउंसिल मेंबर्स होंगे, इस तरीके से ये चलती है। और इसमें काउंसिल के जो हेड होते हैं, ठीक है, head of the council is mayor. ठीक है, तो मेयर कौन है? Head of the council. तो अगर लिंक करो इसको, लिंक करो, अगर लोकसभा नॉर्मली देखते हो तो जो मेंबर्स हैं वो बैठे होंगे, और जो हेड होंगे, जो इसके चेयरपर्सन होंगे, ठीक है, They will be called as mayor, ठीक है। तो ये मेयर का रोल है, मेयर का काम मतलब इस तरीके का रहता है। और जो मेन एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है वो जो है डी फैक्टो अगर देखा जाए तो वो पावर्स हैं आपकी आईएएस ऑफिसर जो कमिश्नर हैं, जो चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी हैं, और committee is just like a assisting body for the council. तो इस तरीके का स्ट्रक्चर है। बेसिकली न्यूज़ में ये इसलिए है कि बात की जा रही है कि जो मेयर हैं, जो मेयर In India हैं, इनको, इनकी जो पोजीशन है that needs to be change, ठीक है। तो सबसे पहले वो चीज़ पढ़ेंगे, उसके पहले आप ये समझिए that Public Administration के कौन से थिंकर्स और किस तरीके से आप इन्हें लिंक कर सकते हैं। लिंक करने के लिए आपको देखना पड़ेगा that what, what all are the topics जहाँ पर आप लिंक कर सकते हैं। सबसे पहले यू कैन टॉक अबाउट, आपका, आपके बहुत सारे थिंकर्स थे जिन्होंने बाई एंड लार्ज डिसेंट्रलाइजेशन की बात की थी, डिसेंट्रलाइजेशन की बात की थी। जैसे फॉर एग्जांपल आपके विंसेंट ऑस्टॉम जो बात करते हैं, जो एक पब्लिक चॉइस अप्रोच के थिंकर हैं, he was talking about democratic administration over democratic administration over bureaucratic administration, ठीक है। Democratic over bureaucratic because public choice approach जो था, पब्लिक चॉइस अप्रोच जो था, it was critical of bureaucracy. तो इस वजह से thinkers like Anthony Downs, Anthony Downs ने आपको पूरी एक क्रोनोलॉजी समझाई थी कि क्लाइंबर्स होते हैं और स्टेट्समैन होते हैं, इसके अलावा कंजर्वेट, कंजर्वेट्स होते हैं, कंजर्वेटिव्स होते हैं, इसके अलावा एडवोकेट्स होते हैं। तो इस तरीके की ब्यूरोक्रेसी होती है। पांच कैटेगराइजेशन बताया था एंथनी डाउन्स ने, इनसाइड ब्यूरोक्रेसी बुक लिखी थी। इसके अलावा आपको और भी पता होगा जैसे गॉर्डन ट्यूलॉक थे, विंसेंट ऑस्टॉम थे, विलियम निस्कानिन थे, सभी के सभी एक लाइन से क्रिटिकल थे ब्यूरोक्रेसी के लिए, और that's why all of them were against the idea of bureaucratic administration और बात कर रहे थे डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन की। लेकिन अगर पब्लिक, अगर ये seventy third amendment, seventy fourth amendment इसीलिए लाया गया कि डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन बढ़े, ना कि ब्यूरोक्रेटिक। हालांकि थोड़ा सा अंतर है, यहाँ डेमोक्रेटिक का मतलब है प्राइवेट को थोड़ा काम दो ब्यूरोक्रेसी से हटा के, लेकिन ये थोड़ा सा डिसेंट्रलाइजेशन की बात है, ठीक है। But still you can talk about this thing कि ब्यूरोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन के अपोजिशन में थे पब्लिक चॉइस अप्रोच के थिंकर। तो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ क्या है, यहाँ जब आप चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी या आईएएस ऑफिसर को ब्यूरोक्रेसी को पावर दे रहे हो, what you are doing actually, you are basically providing this bureaucratic administration at the urban local level. So कोई मतलब ही नहीं रह जाता, इसलिए मेयर की पावर देना, मेयर को पावर देना इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिमिलरली आपको बाकी थिंकर्स, पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट के सभी थिंकर्स आप लिंक कर सकते हो, चाहे वो मैकग्रेगर हो, चाहे लिकर्ट हो या फिर एरगायरेस हो। मैकग्रेगर की थियरी वाई और लिकर्ट का सिस्टम फोर। और एरगायरिस जो थे उनका जो आइडिया था आपका बेसिकली जो मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन वगैरह की बात की थी उन्होंने, ऑर्गेनिक ऑर्गेनाइजेशन बनाने की बात की थी। तो ये बाई एंड लार्ज आप सारी चीज़ें लिंक कर सकते हो। सिमिलरली बाकी M P Follett you can link. M P Follett का जो आइडियाज़ थे, M P Follett was in the favour of participatory democracy as compare to representative democracy. तो जब ऐसी चीज़ें होती हैं, जब जैसे for example local rural go local governance में ग्राम सभा है, तो ग्राम सभा इज पार्टिसिपेटरी बॉडी, ना कि आपकी रिप्रेजेंटेटिव बॉडी। तो इस तरीके से आप लिंक कर सकते हो। इवन सेकेंड एआरसी ने भी सजेस्ट किया है कि अर्बन बॉडीज़ में भी वार्ड सभा होनी चाहिए on the lines of Gram Sabha in local bodies. तो आप इस तरीके से चीज़ों को अगर लिंक करेंगे you will be able to understand the things. ठीक है, तो इस तरीके से आपको चीज़ें याद रखनी है और चीज़ों को समझना है। So this is all about the different thinkers. इसके अलावा और भी अगर लिंक करना चाहो तो पब्लिक पॉलिसी से लिंक कर सकते हो। पॉलिसी मेकिंग में अभी कौन सा मॉडल हो रहा है, इंस्टीट्यूशनल मॉडल, तो ये चीज़ें मैं पिछले लेसन्स में भी बता चुका हूँ कि पब्लिक पॉलिसी में जो एलाइट मास मॉडल वगैरह है उनके अपोजिट ये चीज़ बनेगी अगर हम Mayors और इन चीज़ों पर डिसेंट्रलाइजेशन पर फोकस करेंगे। और जो बीगल फैक्टर है जो मैं बार बार रिपीट करता हूँ, पुराने लेसन में आपने अगर देखा है तो देख लिया होगा, नहीं देखा तो पुराने लेसन देख लीजिए, आप ये चीज़ें समझ जाएंगे। तो बीगल फैक्टर और ये सब चीज़ें यहाँ पर इनका सॉल्यूशन देखने को मिल जाएगा। So this is all about mayors in India. इसके अलावा इसमें ये चीज़ भी डिस्कशन में लेनी है दैट चलो Mayors In India तो समझ आ गया, अब बात करनी है that current affairs में ये हमने देख लिया क्यों है, हमने Pub Ad से लिंक देख लिया। अब बात करते हैं third but not the least, last but not the least, second ARC. Basic देख लिया, Pub Ad का ओरिएंटेशन देख लिया, सेकेंड एआरसी ने क्या रिकमेंडेशन दी है इस पर्टिकुलर बॉडी में। ठीक है, तो सेकेंड एआरसी के पहले आप थोड़ा सा एक और चीज़ ध्यान रखिएगा दैट 2016 में एक प्राइवेट मेंबर बिल लेकर आए थे। कौन लेकर आया था? शशि थरूर जी लेकर आए थे एक प्राइवेट मेंबर बिल। ठीक है, उस प्राइवेट मेंबर बिल में भी सेकेंड एआरसी को रिआइटरेट ही किया गया था। उस बिल में जो बात की गई थी वो ये कही गई थी कि डायरेक्ट इलेक्शन होने चाहिए और मेयर इन काउंसिल होना चाहिए। मेयर इन काउंसिल एक कैबिनेट बॉडी की तरह काम करे, तो डायरेक्ट इलेक्शन और मेयर इन काउंसिल। तो ये रिकमेंडेशन या ये प्रोविज़न उस प्राइवेट मेंबर बिल में थे जो 2016 में शशि थरूर जी लेकर आए थे। ठीक है, जो एमपी हैं आपको पता होगा शशि थरूर, अभी रिसेंटली रिसेंटली उन्होंने Unacademy Unacademy प्लेटफॉर्म पर लाइव सेशन भी लिया था। ठीक है, so all these things are there. अब इसके अलावा सेकेंड एआरसी, थर्ड बट अब सबसे इंपॉर्टेंट है सेकेंड एआरसी ने Mayors In India के बारे में क्या बातें कही हैं। बेसिकली सेकेंड एआरसी ने बात की है that mayor should be the मेयर जो है उसको चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी बनाया जाना चाहिए। अभी चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कौन है? अभी जो है वो आपके कमिश्नर, जो कमिश्नर या आईएएस ऑफिसर होते हैं वो लोग हैं, ठीक है। मैंने बताया था थ्री टी थ्री स्ट्रक्चर्स हैं, कमीशन है, कमेटी है और आपकी चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी या कमिश्नर है, ठीक है। तो triple C is there, commissioner, then committee और और ये वाली काउंसिल, और काउंसिल के हेड हैं मेयर। तो ये कहा जा रहा है जब जब के जो, जो जो चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी या कमिश्नर का काम है, वो जो काम है डी फैक्टो एग्जीक्यूटिव का काम है, वो मेयर को देना चाहिए। तो अगर उन्हें दे दोगे तो कमिश्नर का काम जो है वो कम हो जाएगा। तो दूसरी रिकमेंडेशन यही है कि जो कमिश्नर है वो just like a kind of you can say वो सिर्फ डेलीगेटेड फंक्शन करे। डेलीगेटेड फंक्शन यानी अगर उसे काम करने को दिया जाए, only those function should be performed by this commissioner, ठीक है। तो पावर किसको देनी है? मेयर को। किससे लेनी है? कमिश्नर से। इसके अलावा तीसरा प्रोविज़न ये था जो हमने शशि थरूर जी के बिल में भी देखा कि डायरेक्ट इलेक्शन होना चाहिए। अभी मेयर के लिए इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं बहुत जगह पर। इनडायरेक्ट इलेक्शन का मतलब जो लोग यहाँ बैठे हुए हैं काउंसिल में, मैंने बताया था ना काउंसिल है, तो काउंसिल में जो लोग बैठे हैं यही लोग चुन लेते हैं कि मेयर कौन बनेगा। तो एक तरीके की ये तो लोकसभा स्पीकर की तरह इनका रोल हो जाता है। डायरेक्ट इलेक्शन होना चाहिए कि पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोगों के लिए अलग हो रहा है और इनके लिए अलग हो रहा है। तो ऐसा सेकेंड एआरसी ने रिकमेंड किया है। इसके अलावा second ARC is also talking about the same thing जो यहाँ पर शशि थरूर जी ने बोली थी, एमआईसी, दैट इज यहाँ पर भी बात हुई है mayor in council, but second ARC ने ये बोला है दैट Mayers कैबिनेट होनी चाहिए, मेयर्स मेयर्स कैबिनेट होनी चाहिए। और मेयर कैबिनेट जो होगी उसमें लेस देन टेन परसेंट, जैसे हम देखते हैं ना कैबिनेट में फिफ्टीन परसेंट का वो होता है कि फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकते, कि ऐसा नहीं कि सारे काउंसिल आपके सारे मेंबर सारे एमएलए एमपी आपने वो बना दिए कैबिनेट मिनिस्टर, ठीक है, सबको लाल बत्ती नीली बत्ती या सबको प्रोविज़न का फ़ायदा, सो ऐसा नहीं है, ठीक है। टेन परसेंट का यहाँ पर भी कैप लगा के सेकेंड एआरसी ने रिकमेंड किया है। तो चार रिकमेंडेशन है, आई होप समझ में आ गई हैं। एक है मेयर को पावर दो, मेयर को चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी बनाओ और मेयर के साथ पूरे फंक्शन दो, और कमिश्नर की पावर कम करो, यानी कमिश्नर सिर्फ वही फंक्शन करे जो डेलीगेट किए जाएँ, डायरेक्ट इलेक्शन करवाए जाएं, और मैग्रे और बेसिकली मेयर जो है वो कैबिनेट, मेयर कैबिनेट का प्रोविज़न यहाँ पर देने की बात की गई है। Okay, so this is it for the day. I hope all the things with respect to mayors in India are clear to you. तो यही था आज के इस लेसन में। आगे आने वाले लेसन में हम और Current Affairs पर चर्चा करेंगे, उनको डिस्कशन में लेंगे और इस तरीके से हम इस सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। सो स्टे ट्यून्ड, और पिछले लेसन्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन लेसन्स को देख लीजिएगा। लिंक जो है प्लेलिस्ट की वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ। Okay, this is it for the day. Thank you so much and stay tuned. Bye bye.